Hello, hi guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, आज मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आई हूँ आय, जिसे कि हम इंग्लिश में इनकम बोलते हैं। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि आय एक्चुअली क्या है, इनकम क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। सो, चलिए आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं आय। ध्यान से पढ़िएगा, आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक SHARE SUBSCRIBE करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's start the topic I income. Income क्या होती है बेसिकली? ओके, आपके इनकम होती है, देखिए अपने जीवन को चलाने के लिए, मानव जीवन को चलाने के लिए अर्थोपार्जन करना पड़ता है, क्योंकि मानव जीवन में असीमित जो होती हैं आवश्यकताएं होती हैं, मानव की जो आवश्यकताएं होती हैं वो असीमित होती हैं, लेकिन साधन जो होते हैं वो सीमित होते हैं। ठीक है, मानव की आवश्यकताएं असीमित रही है हमेशा से ही, क्योंकि उनकी एक आवश्यकता पूरी होने के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, चाहे आप उस, उसको आवश्यकता बोल सकते हैं, चाहे आप उसको इच्छाएं बोल सकते हैं। सो मानव की जो आवश्यकताएं हैं, इच्छाएं हैं, वो हमेशा से असीमित रही है, लेकिन उनको पूरा करने के जो साधन होते हैं वो सीमित होते हैं और उन साधनों को ध्यान में रखते हुए क्या करना पड़ता है, अर्थोपार्जन करना पड़ता है। फिर जो आय आती है उससे इंसान अपनी आवश्यकताएं क्या करता है, पूरी करता है। सो आय बेसिकली क्या होती है, आपके आय होती है परिवार अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आर्थिक क्रियाएं करता, आर्थिक क्रियाएं करता है। वो आर्थिक क्रियाएं कुछ भी हो सकती हैं। आ, पैसा कमाने के लिए व्यक्ति किसी भी तरह का कार्य करता है, नौकरी भी करता है, खुद का बिजनेस भी करता है और भी तरीके के काम करता है। सो अर्थोपार्जन उनको करना पड़ता है ताकि वो अपने परिवार का भरण पोषण, पालन पोषण अच्छे से कर सके, उनकी आवश्यकताएं पूरी कर सके। सो ये होती है बेसिकली आपके आय। ठीक है, आय का एक और सीधा सा देखें तो दो समान आय वाले, वाले जो परिवार होते हैं, दो समान आय वाले अर, आय अर्जित करने वाले जो परिवार होते हैं, उनके भी रहन सहन में, उनके लिविंग स्टैंडर्ड में चेंजेस हो सकते हैं, डिफरेंसेस हो सकते हैं, क्योंकि हर इन हर घर के अपने रूल्स रेगुलेशंस नियम्स होते हैं, हर इंसान का अपना रहन सहन अलग होता है, हर किसी का अपना कल्चर होता है। सो वो उसको ध्यान में हर रखते हैं और हर परिवार के अपने एक वैल्यूज़ होती हैं। सो वो उसको ध्यान में रखते हुए अपना जीवन व्यतीत करते हैं। सो वो सब किससे होता है? आर्थिक प्रयास करने से, आर्थिक जो अर्थोपार्जन करने से। सो इन सब चीज़ों की पूर्ति, आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। ठीक है, ये तो था आय। बेसिकली आय क्या होती है, आय की परिभाषा क्या होती है, इसमें आपके एक आ जाता है आय क्या परिभाषा में एक निश्चित अवधि में, एक निश्चित अवधि में अर्जित की गई धनराशि। बेसिकली आय क्या होती है, एक निश्चित अवधि में, मान लीजिए कोई व्यक्ति कहीं काम कर रहा है तो एक महीने बाद उसको सैलरी मिलेगी, जॉब कर रहा है एक महीने बाद सैलरी मिलेगी, तो सैलरी कब मिलेगी, एक महीने के बाद ही मिलेगी। तो ये होता है एक निश्चित अवधि में, यानी एक निश्चित समय के बाद उसको धनराशि मिल रही है, अर्जित वो कर रहा है धनराशि। सो ये बेसिकली आय की परिभाषा होती है। मीन्स आय किसी भी कार्य को करने पर जो हमें प्राप्त होती है और जो आर्थिक प्रयत्नों से प्राप्त होती है। मीन्स कि आय प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने पड़ते हैं, कोई ना कोई काम करना पड़ता है, तभी हमें आय मिलती है। आय एक प्रकार की क्या है, निश्चित अवधि में की गई धनराशि, अर्जित की गई धनराशि होती है और आर्थिक प्रयास उसके लिए करना पड़ता है। जैसे कि आपके इसके अंदर क्या आ जाता है, अन्य सुविधाओं में निःशुल्क मकान। मीन्स कि अन्य सुविधाओं में निःशुल्क मकान में धनराशि अर्जित करने के लिए कोई ना कोई काम करना पड़ता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसके साथ आपको क्या मिल सकता है, अन्य सुविधाएं मिल सकती हैं, निःशुल्क मकान मिल सकता है, ये भी एक तरह का आय अर्जित किया हुआ साधन है। मुफ्त चिकित्सा मिल सकता है, मुफ्त शिक्षा मिल सकता है, यात्रा व्यय मिल सकता है, क्योंकि आपके जो भी मान लीजिए कहीं काम करते हैं तो वहाँ पर उनको रहने के लिए मकान दिया जा सकता है, ये भी एक आय का ही स्रोत है। उनके लिए मुफ्त चिकित्सा का इंतज़ाम हो, होता है, फ्री में शिक्षा जो देते हैं, है ना, और यात्रा भत्ता भी मिलता है। नेक्स्ट आ रहा है आपके पारिवारिक आय। देखिए आय बता दिया, एक बेसिक जो मीनिंग था आय का। अब आ रहा है आपके पारिवारिक आय क्या होती है, मुद्रा व नगद को होता है और कुल आय का अंश जो होता है वो होती है पारिवारिक आय। और इसमें बेसिकली आप क्या बोल सकते हैं, एक निश्चित अवधि में परिवार के मुखिया व अन्य सदस्यों द्वारा अर्जित की गई आय। मीन्स कि एक ही एक फैमिली में जो आपका हेड ऑफ द फैमिली होता है उसके द्वारा जो भी आय अर्जित की गई है या फिर परिवार के किसी भी सदस्य के द्वारा अर्जित की गई जो धनराशि होती है, मुद्रा होती है, वो उस परिवार की क्या होती है, पारिवारिक आय होती है। अगर दस लोग कमा रहे हैं तो दस लोगों की जो इनकम होगी वो क्या है, पारिवारिक आय होगी। पांच लोग कमा रहे हैं, family income होगी। सो परिवार के जो मुखिया के द्वारा या अन्य सदस्य जो भी कमा रहे हैं, सो वो क्या होती है, आपके पारिवारिक आय होती है। इसमें आपको क्या मिल सकता है, मुफ्त प्राप्त सेवा होती है। मुफ्त में जो प्राप्त सेवा होती है वो परिवार की आय का हिस्सा ही होती है। मीन्स कि घर के कोई भी सदस्य को अगर किसी भी तरह की फ्री में सर्विस मिल रही है, फ्री में कोई भी सेवा मिल रही है, तो वो भी क्या होती है, पारिवारिक आय का हिस्सा होती है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें पारिवारिक आय के प्रकार कितने होते हैं। देखिए पारिवारिक आय कितने प्रकार की होती है, बेसिकली पारिवारिक आय होती है तीन प्रकार की, जिसमें फर्स्ट आ जाता है आपकी मौद्रिक आय, सेकंड आता है वास्तविक आय और थर्ड आ जाता है मानसिक आय। मौद्रिक आय क्या होती है, परिवार को निश्चित समय में मुद्रा अथवा धन के रूप में प्राप्त होने वाली आय। एक निश्चित समय में जब परिवार को धन मिलता है या मुद्रा के रूप में जो पैसा मिलता है, चाहे वो आपकी सैलरी हो, है ना, तो वो जो हो, चाहे वो आपकी लेबर हो, सो वो होता है आपकी मौद्रिक आय। वो किसी भी रूप में प्राप्त होने वाली जो आय होती है, चाहे मुद्रा के रूप में हो, धन के रूप में हो, सो वो क्या कहलाती है, आपके मौद्रिक आय कहलाती है। जैसे देखें तो मौद्रिक आय में आपके मौद्रिक आय एक व्यय शक्ति होती है। व्यय शक्ति को बोलते हैं परचेजिंग पावर। मीन्स कि जो मुद्रा के रूप में हमारे हाथ में पैसा है, जो हमारे पास मुद्रा है, उसमें परचेजिंग पावर है, क्योंकि हम दुनिया में कोई भी वस्तु हो उसे खरीद सकते हैं। हमारे हाथ में अगर पैसा है तो, मुद्रा है तो हम कुछ भी खरीद सकते हैं। सो इसको बोला जाता है व्यय शक्ति होती है। आप इसको क्रय शक्ति बोल सकते हैं, आप इसको परचेजिंग पावर बोल सकते हैं। सो मौद्रिक आय जो होती है वो क्या होती है, मौद्रिक आय में परचेजिंग पावर होती है, मीन्स की व्यय शक्ति होती है, मीन्स कि हम उससे कुछ भी खरीद सकते हैं, कोई भी वस्तु खरीद सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा देखिए इसमें क्या आ जाता है, सिंपल अगर देखें तो किसी भी काम के बदले में जो धन मिलता है, चाहे वो आपने मजदूरी की है, चाहे वो उद्योग धंधे से हो, चाहे वो किसी व्यवसाय से हो, कृषि से हो, नौकरी से हो, ठीक है, तो वो सारी क्या होती है आपकी, वो सारी होती है मौद्रिक आय। इसमें मौद्रिक आय के अन्य स्रोत भी हो सकते हैं, आपको मुद्रा के रूप में अन्य आय भी मिल सकती है। जैसे कि इसमें अन्य स्रोत कौन से हैं, पैतृक संपत्ति, पैतृक संपत्ति मिल सकती है, ठीक है, वो आपके मौद्रिक आय में आती है। किराया, वेतन, मजदूरी, उपहार, लॉटरी, इन सबसे प्राप्त की गई जो मुद्रा होती है, जो धनराशि होती है, वो आपके मौद्रिक आय होती है। ठीक है, ये होता है आपके मौद्रिक आय। इसे ध्यान से देखिएगा, एक दो बार आप वीडियो देखेंगे आपको अच्छे से याद हो जाएगा मौद्रिक आय क्या होती है, वास्तविक आय क्या होती है और मानसिक आय क्या होती है। बिल्कुल ईजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे से समझेंगे तो आप इसको कभी नहीं भूलेंगे, I am sure. आप अगर वीडियो को अच्छे से देखेंगे और ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे तो आप इसको नहीं भूलेंगे। सो चलिए नेक्स्ट आ रहा है सेकंड में आपके वास्तविक आय या फिर अमौद्रिक आय। वास्तविक आय या अमौद्रिक आय जिसे आप इंग्लिश में रियल इनकम बोल सकते हैं, ठीक है, वा, वास्तविक आय या अमौद्रिक आय में इसमें आपके क्या आ जाता है, बेसिकली विशेष समय अवधि में प्राप्त जो वस्तुएं होती है विशेष समय अवधि में, प्राप्त जो वस्तुएं व सेवाएं होती है वो वास्तविक आय कहलाती हैं। जैसे कि आप क्या बोल सकते हैं, निशुल्क जो भी सेवाएं मिलती हैं, ठीक है, मतलब कि फ्री में जिसके लिए आपको पैसा नहीं देना पड़ता, वो वस्तुएं हो गई, चाहे आपके निशुल्क जो भी सेवाएं हो सकती है, कोई वस्तु हो सकती है, प्लस उसके साथ आपको देखिए इसमें मैं बताती हूँ, निशुल्क आपके आप बोल सकते हैं सेवाएं या फिर आपके वस्तुएं, ठीक है, दोनों चीज़ें बोल सकते हैं आप, जो फ्री में मिलती हैं, निशुल्क मिलती हैं, प्लस इसके साथ क्या होता है, मौद्रिक आय खर्च करके जो प्राप्त वस्तुएं या सेवाएं होती हैं वो होती हैं आपकी रियल इनकम, ठीक है। मौद्रिक आय खर्च करके जो आप को वस्तुएं या सेवाएं प्राप्त होती हैं वो होती है आपकी रियल इनकम, जिसमें आप देख बोल देखिए क्या होता है, मुफ्त चिकित्सा आपके आता है, एक आता है उपहार, मकान, उपहार मीन्स होता है गिफ्ट्स, मकान आदि, ये सब चीज़ें अगर आपको मिल रही हैं तो ये वास्तविक आय में या फिर अमौद्रिक आय के अंदर आ जाती हैं। इसमें चिकित्सा है, मकान है, घरेलू बागवानी मतलब कि घर से हमें जो भी सब्जियां प्राप्त होती हैं, मान लीजिए घर है, हमारे घर में किचन गार्डन है, वहाँ से हम सब्जी ले रहे हैं, फ्रूट्स ले रहे हैं, सो वो भी क्या होती है आपकी एक वास्तविक इनकम होती है, रियल इनकम में आता है वो सब, ठीक है। ये जो सेवाएं हमें प्राप्त होती हैं, तो एक तो हमें निःशुल्क मिली, प्लस मुद्रा खर्च करके जो मिली, ये दोनों जो होती हैं वो वास्तविक आय के अंदर आ जाती हैं, ठीक है। इसमें देखते हैं वास्तविक आय के दो प्रकार होते हैं, एक इसमें आ जाता है प्रत्यक्ष आय, दूसरा आ जाता है इसके अंदर अप्रत्यक्ष आय, मीन्स कि एक डायरेक्ट इनकम और दूसरा आता है इनडायरेक्ट इनकम, ठीक है, दो आ जाता है इसके अंदर। सो हम प्रत्यक्ष जो आय है वो देखते हैं, वो क्या होता है, प्रत्यक्ष आय होता है बिना पैसा खर्च किए पाना, मीन्स कि प्रत्यक्ष आय आपकी डायरेक्ट इनकम वो होती है कि आपको पैसा नहीं खर्च करना पड़ा उस चीज़ के लिए, आपने पैसा दिया नहीं लेकिन फिर भी आपको वो वस्तु या वो आपको सेवा मिल गई है, सो वो होती है आपके प्रत्यक्ष आय। जैसे कि घर के बाग से फल, नौकरी के साथ फ्री में आपको जो मकान की सुविधा देते हैं, और उसके अलावा चिकित्सा सुविधा मीन्स कि फ्री में आपको जो मेडिकेशन का मिलता है, पैतृक संपत्ति मीन्स कि जो अपने फादर की जो संपत्ति है, फादर का जो भी आपका उत्तराधिकारी अगर फादर बना देते हैं, उनकी जो संपत्ति है वो नाम कर दी जाती है, वो होती है पैतृक संपत्ति। उपहार मीन्स कि किसी के द्वारा कोई भी दिए गए गिफ्ट्स, ठीक है। आपको देखिए इसके अंदर फल, घर के बाग से फल मिले, आपको इसके लिए पैसा नहीं खर्च करना पड़ा, नौकरी आप कर रहे हैं और उसी के साथ उन्होंने आपको एक मकान दिया है मुफ्त में रहने के लिए, जिसका आपसे वो कोई चार्ज नहीं ले रहे हैं, सो वो सुविधा डायरेक्ट इनकम में आती है। चिकित्सा सुविधा मीन्स की मेडिकेशन का जो भी मिल रहा है आपको, पैतृक संपत्ति, उपहार, ये सब चीज़ें जो आती है ये हमने बिना पैसा खर्च किए ली हैं, ये सारी चीज़ें किस में आ जाती है, प्रत्यक्ष आय में आ जाती है।
उसके अलावा सार्वजनिक सेवाएं जो हमें लाभ मिलते हैं, जैसे हम पार्क का यूज़ करते हैं, है ना, लाइब्रेरी का यूज़ करते हैं, पुस्तकालय जिसको बोलते हैं, पुलिस व्यवस्था जो हमें मिलती है फ्री में, ये सब चीज़ें जो है, ये सब चीज़ें भी प्रत्यक्ष इनकम के अंदर आ जाती है, मीन्स कि डायरेक्ट इनकम में आती हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसमें अप्रत्यक्ष आय। अप्रत्यक्ष आय के अंदर देखिए जो चीज़ पैसा देकर मिलती है, पैसा देकर वह सेवा पाना, पैसा आपने दिया फिर आपको वस्तु मिली और पैसा देने पर ही आपको सेवा मिली। कहीं जैसे कि किराया देकर मकान, मीन्स कि आपको कोई मकान लेना है, आपको उसका रेंट देना पड़ेगा मंथली, देन आपको वो मकान मिलेगा। पीछे क्या था प्रत्यक्ष में तो ये था कि आपको बिना पैसा खर्च किए आपको जो सेवा मिल रही है, जो वस्तु मिल रही है, जो सुविधा मिल रही है, लेकिन अप्रत्यक्ष में क्या है, अप्रत्यक्ष जो इनडायरेक्ट इनकम है इसके अंदर आपको पैसा देकर कोई भी चीज़ मिलेगी, पैसा देकर ही आपको कोई भी सेवा मिलेगी। मकान लेना है आपको उसके लिए रेंट देना पड़ेगा। उसके अलावा आपको कोई भी, मान लीजिए कोई आप कहीं घूमने जाते हैं, वहाँ पर आप किसी कोई धर्मशाला है, कोई होटल है, वहाँ पर आप रह रहे हैं, पैसा देकर रह रहे हैं, है ना। उसके अलावा आप किसी भी, मान लीजिए आपकी कोई किसी भी जगह पर कोई ऐसा पार्क है जहाँ पर एंट्री, जैसे कि जो हिस्टोरिकल प्लेसेस होते हैं वहाँ पर एंट्री मिलती कैसे है आपको, आपको उसके लिए पहले एक टिकट लेना पड़ता है, चाहे वो पंद्रह रुपये का हो, बीस रुपये का हो, पचास रुपये का हो, वो क्या होता है आपके अप्रत्यक्ष आय होती है, क्योंकि आपको उसके लिए पैसा देना पड़ता है, फिर आपको वो सेवा मिलती है। तो ये था आपके प्रत्यक्ष आय। प्रत्यक्ष आय आई होप आपको समझ में आ गया होगा। स्टूडेंट्स अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, पढ़ते रहिए आप। सो चलिए, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा इजीली, कोई मुश्किल नहीं है, वो इजी है बिल्कुल। और एक, एक अगर आपको इजी वे में समझेंगे, इस लैंग्वेज में समझेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। एक टिपिकल लैंग्वेज में कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्लियर होना भी मुश्किल हो जाता है, बट एक सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे आप तो आपको वो कॉन्सेप्ट इजीली क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं मानसिक आय क्या होती है। मानसिक आय होती है, आत्मिक आय भी बोला जाता है। मानसिक से आप समझ लीजिए कि अगर आपने कोई काम किया और वो काम करने के बाद मान लीजिए आपने मुद्रा दी, मुद्रा देकर आपको कोई चीज़ ली, ठीक है, आपने पैसा दिया, कोई चीज़ आपको पसंद थी, आपने उसको ख़रीदा, ख़रीदने के बाद आपने उसको यूज़ किया, ठीक है, उस वस्तु का आपने क्या किया, यूज़ किया, उपयोग किया, और वो उपयोग करने के बाद अगर आपको संतुष्टि मिलती है तो वो क्या होती है, मानसिक आय। मीन्स कि आपने एक सिंपल सा, मैं घर को लेकर एक एग्जाम्पल दे देती हूँ कि अगर आपने घर में, घर के सदस्यों के लिए, फैमिली के मेंबर्स के लिए आपने कुछ खाना बनाया, कुछ स्पेशल डिश बनाया, अगर आपके परिवार के सभी सदस्यों को वो डिश अच्छा लग जाता है तो आपको सेटिस्फेक्शन मिलता है कि आप अपने किए गए काम में क्या हो गए हैं, आ, पास हो गए हैं, या आपने जो भी सोचा था वो आपका पूरा हो गया है। सो ये होता है आपका जो होती है मानसिक आय, मीन्स कि मेंटली अगर सेटिस्फेक्शन मिलता है हमें कोई भी चीज़ को यूज़ करके, कोई भी काम को करके, सो वो होती है मानसिक आय। अगर हमने कोई वस्तु खरीदी, ठीक है, पैसा देकर खरीदी, और अगर वो वस्तु यूज़ करने के बाद हमें पसंद नहीं आती, मान लीजिए हमने कोई वस्तु खरीदी और हमें वो यूज़ की हमने और हमें वो पसंद नहीं आई, तो मेंटली हम सेटिस्फाइड नहीं होते उस चीज़ से, सो उसे मानसिक आय नहीं कहा जा सकता। मानसिक आय कौन सी होगी? जब आपको वस्तु खरीद कर यूज़ करने के बाद आपको मानसिक संतुष्टि मिलती है कि हाँ ये आपने जो खरीदी अच्छी है, आपके लिए यूज़फुल है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं मानसिक आय में आपके आ जाता है केवल अनुभव कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, अगर आप मेंटली सेटिस्फाइड हैं तो आप उस मानसिक जो आय है, जो आपकी मानसिक इनकम जिसको बोल रहे हैं, वो वो क्या होगी, आपको सिर्फ आप उसको अनुभव कर सकते हैं, आप उसको खुद महसूस कर सकते हैं, आप उसको फील कर सकते हैं, जो ठीक है साइकिक इनकम जिसको बोल सकते हैं आप, वो होती है आपके आ, क्या बोलते हैं मानसिक आय, वो आप अनुभव कर सकते हैं। आप उसको माप नहीं सकते, मापना संभव नहीं है बिल्कुल। आ, मानसिक आय जो होती है आप उसको उसको आप नाप तोल नहीं सकते कि हमें इतना सेटिस्फेक्शन हुआ, हमें इतना सेटिस्फेक्शन हुआ, हमें ये चीज़ ज़्यादा अच्छी लगी, कम अच्छी लगी, थोड़ी अच्छी लगी, मतलब आप उसको एक पर्टिकुलर मेज़र नहीं कर सकते हैं। मानसिक आय जो होती है व्यक्तिगत होती है, बिल्कुल मानसिक आय जो होती है वो व्यक्तिगत होती है कि आ, कि कोई भी व्यक्ति है उसने कोई काम किया, वस्तु खरीदी, तो वो उस चीज़ का जो सेटिस्फेक्शन है उसको खुद को होगा। जो उसकी मानसिक आय होती है वो व्यक्तिगत होती है, वो उसकी खुद की होती है, ठीक है। तो ये होती है मानसिक आय। उसके अलावा देखते हैं पारिवारिक आय जो है, पारिवारिक आय के विभिन्न स्रोत कौन कौन से, हमने तीन प्रकार पढ़ लिए हैं, ठीक है। इनकम के, पारिवारिक आय के हमने प्रकार पढ़े तीन, और उसके बाद अब हम पढ़ते हैं कि पारिवारिक जो आय होती है वो उसके जो डिफरेंट डिफरेंट sources कौन से होते हैं, किन किन सोर्स से हमें पारिवारिक आय प्राप्त होती है। सो इसमें देखते हैं, फर्स्ट आ जाता है आपके इसके अंदर, देखिए मजदूरी। मजदूरी क्या होती है? शारीरिक श्रम करते हैं, ठीक है, जो लेबर वर्क करते हैं तो उनको जो मुद्रा मिलती है, चाहे वो अनाज मिले, चाहे उनको पैसा मिले, चाहे उनको उसके बदले में कोई भी वस्तु मिले, सो वो होती है आपके मजदूरी। वेतन क्या होता है? वेतन होता है जिसमें आप शारीरिक श्रम के साथ साथ मानसिक श्रम भी कर रहे हैं, ठीक है, वो होता है आपके वेतन। मीन्स कि आप किसी जगह पर जॉब कर रहे हैं, आप शारीरिक रूप से तो जो है मेहनत कर रहे हैं, वो हार्ड वर्क कर रहे हैं, और प्लस उसके साथ आपका क्या हो रहा है, मानसिक श्रम भी हो रहा है, तो उसके बदले में जो आपको इनकम मिलती है वो होता है वेतन।
ठीक है, उसको बोलते हैं आपके वेतन। और ब्याज क्या होता है? ब्याज होता है आपके, I hope आपको सबको पता होगा और समझ में भी आ रहा होगा ब्याज क्या होता है। जैसे हमने बैंक में कुछ पैसा रखा, सेव किया, पोस्ट ऑफिस में कुछ सेव किया, उद्योग में कोई जमा पूंजी लगाई हमने, उसके बदले जो हमें डेली का जो मूलधन के अलावा हमने जो पैसा लगाया वो तो है, बट उसके अलावा प्लस हमें कोई फ़ायदा मिल रहा है, कोई बेनिफिट मिल रहा है, कोई अलग से हमें पैसा इनकम आ रहा है, वो होता है आपके ब्याज। लगान या किराया, लगान या किराया क्या होता है? अपनी भूमि, यानी कि हमारी अपनी ज़मीन है, हमने उसको दूसरे को यूज़ करने के लिए दिया है और उसके बदले वो बंदा हमको क्या दे रहा है, प्रतिफल दे रहा है, मीन्स उसके बदले हमें चाहे वो पैसा दे रहा है, तो वो होता है लगान, ठीक है, लगान या किराया, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं लाभ क्या होता है। वही बात आ जाती है लाभ भी, यानी कि आपने कोई बिजनेस किया, व्यापार किया, उसमें जो आपने लगाई पूंजी या आपने जो भी मूलधन लगाया, उसके अलावा जो आपको पैसा जो आ रहा है व्यापार पूंजी लगाने के बाद उसके जो मान लीजिए आपने एक कोई बिजनेस कर रहे हैं, उसमें आपने जितना पैसा लगाया, मीन्स आपने एक लाख रुपया लगाया, उसके अलावा जो आपको इनकम हो रही है, चाहे ऊपर से आपको बीस हज़ार हो रहा है, तीस हज़ार हो रहा है, दस हज़ार हो रहा है, पाँच हज़ार हो रहा है, वो क्या होता है आपके लाभ, ठीक है। पेंशन व ग्रेचुइटी क्या होती है? पेंशन व ग्रेचुइटी होती है सेवानिवृत्ति के बाद, मीन्स की रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली मासिक आय, मीन्स की जो लोग गवर्नमेंट जॉब में होते हैं या आजकल प्राइवेट में भी ऐसा कुछ कर रखा है सिस्टम कि कुछ कंपनीज में कि पेंशन मिलता है, गवर्नमेंट में है कि जब रिटायर हो जाता है बंदा अपनी एज के बाद, सो उनको जो मंथली जो पैसा मिलता है, मंथली जो उनको इनकम मिलती है वो होती है पेंशन। और रिटायरमेंट के समय जब कोई व्यक्ति किसी भी संस्थान के द्वारा जब रिटायर होता है तो उस संस्थान के द्वारा एक निश्चित जो इकट्ठी की गई राशि होती है, ठीक है, वो होती है ग्रेचुइटी। ये डिफरेंस समझ लीजिएगा, ग्रेचुइटी और पेंशन में ये डिफरेंस होता है, ठीक है। देखिए बोनस क्या होता है? बोनस होता है आपके व्यापारिक जो व्यावसायिक संस्थाएं होती हैं या जो भी उद्योगों के मालिक होते हैं, ठीक है, जो फैक्ट्रीज के मालिक हो गए, कारखाने, जो भी मालिक होते हैं, व्यापारिक लाभ से जो उनको व्यापार में लाभ होता है, ठीक है, उसमें अपने कर्मचारियों को वो उसमें उस लाभ में से कुछ अंश जो दे देते हैं व्यापारियों को वेतन के अतिरिक्त, जो वेतन देते हैं वो तो है उनका जो फिक्स्ड है, उसके अलावा जब किसी भी कंपनी को अपने काम में कोई बेनिफिट होता है, अच्छा उनको इनकम होता है, अच्छा उनको लाभ होता है, तब वो क्या करते हैं, उस लाभ का कुछ अंश जो होता है वो अपने कर्मचारियों को देते हैं, सो वो होता है बोनस। भत्ता क्या होता है? भत्ता होता है आपके वेतन के अतिरिक्त मीन्स कि जो आपके सैलरी दे रहे हैं, जो भी वेतन दे रहे हैं, उसके अतिरिक्त जैसे महंगाई भत्ता जिसको बोल सकते हैं, ठीक है, यात्रा भत्ता मीन्स कि जो भी किसी कंपनी में काम कर रहा है उस बंदे को उसके आने जाने का खर्च जो मिलता है, फ़ोन का जो खर्च मिलता है, ये सब होता है, भत्ता बोलते हैं इसको, ठीक है। आपके नेक्स्ट आता है रॉयल्टी। रॉयल्टी क्या होता है? लेखक को प्रकाशक के द्वारा दी गई धनराशि, ठीक है। कोई भी लिखने वाला है, कोई लेखक है, उसको कोई भी प्रकाशक मीन्स कि पब्लिशर जो होता है, मीन्स कि एक बंदे ने कुछ लिखा, चाहे वो कविता हो चाहे वो स्टोरी हो, कुछ भी हो, लेकिन उसको प्रकाशित करने के लिए प्रकाशक के पास जाएगा। सो लेखक को प्रकाशक के द्वारा दी गई धनराशि क्या होती है, रॉयल्टी बोलते हैं इसको। आप ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। उपहार मीन्स कि किसी के द्वारा हमें कोई गिफ्ट मिलता है, ठीक है, ये भी एक क्या होता है, आपके पारिवारिक आय का स्रोत ही है। लॉटरी अगर निकल जाती है और पैतृक संपत्ति, ये सब क्या चीज़ें होती हैं, ये सब होते हैं आपके पारिवारिक आय के स्रोत होते हैं, ठीक है। उसके अलावा पारिवारिक आय वृद्धि के साधन क्या होते हैं, मीन्स कि परिवार की आय में अगर आपको वृद्धि करनी है तो उसके हम कौन-कौन से साधन अपना सकते हैं, कैसे पारिवारिक परिवार की आय में वृद्धि करके, परिवार की आय में वृद्धि होगी कैसे, महिलाओं द्वारा आर्थिक योगदान, मीन्स कि घर की जो लेडीज़ हैं अगर घर से बाहर जाकर वो काम नहीं कर पाती हैं तो वो घर में ही कुछ ऐसा काम कर सकती हैं जिससे परिवार की आय में वृद्धि हो सके, जैसे अचार पापड़ बनाना, छोटा मोटा उद्योग धंधा करना, मुरब्बा बनाना, स्क्वैश बनाना, घर में ही स्टिचिंग का काम करना, कुछ भी काम हो सकता है। आजकल हम सब जानते हैं लेडीज़ भी आजकल पूरा हाथ योगदान देती हैं अपना पूरा घर के अंदर परिवार की आय में वृद्धि के लिए। सो इस तरह का जो काम है घर की महिलाओं के द्वारा आर्थिक योगदान से परिवार की आय में क्या हो सकती है, वृद्धि हो सकती है। उसके अलावा समय का उचित उपयोग करके, अगर किसी व्यक्ति के पास समय ही समय है तो वो उस समय को यूज़ करे, उसको वेस्ट नहीं करे। उस समय में वो कोई ना कोई, अगर दो चार घंटे का उसका जॉब है उसके बाद वो पूरा दिन फ्री है, तो वो कोई भी साइड बिजनेस कर सकता है साइड इनकम sources के हिसाब से, ठीक है। सो समय का उचित उपयोग करना। उपलब्ध आय का विवेकपूर्ण व्यय, मीन्स कि जो भी आपके पास उपलब्ध आय है उसको आपको समझदारी से यूज़ करना, मीन्स कि उसको वेस्ट नहीं करना, अननेसेसरी उसको खर्च नहीं करना। जैसे धन की मितव्ययता, मीन्स कि धन को अगर खर्च करना है तो इतने अच्छे से खर्च करना है कि आपकी आवश्यकता की पूर्ति हो जाए और आपके ये भी ना हो कि आप जो चीज़ें आपको ज़रूरत नहीं थी, आपकी आवश्यकताएं नहीं थी, बट फिर भी आपने उस पर पैसा लगा दिया, तो ये मितव्ययता नहीं होता। आपको अगर धन की बचत करनी है सो धन की मितव्ययता मीन्स कि उसका आ, समझदारी से यूज़ करना, ठीक है, तभी धन को बचा सकते हैं। सो परिवार की जो आय है उसमें हम वृद्धि कर सकते हैं। धन व्यवस्थापन करके, बिल्कुल धन व्यवस्थापन करके कैसे कि हमें एक एक जैसे कि हमें मंथली कितना हमारा लगता है, सबकी ज़रूरतें पूरी होने के बाद कितना हमारा खर्च होता है, उसका एक बजट रेडी करना, ठीक है, इनकम कितनी है और आपका मंथली बजट कितना है, आपको धन को जो है उस तरीके से मैनेज करके चलना, जिससे हम पारिवारिक आय में वृद्धि कर सकते हैं। धन का उचित विनियोग करके मीन्स कि आप परिवार की ज़रूरतों के अलावा बचे हुए धन को क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। सो जिससे पारिवारिक आय में क्या होती है, वृद्धि हो जाती है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स ये था आपका टॉपिक इनकम जो हमने आज पढ़ा। I hope आप सबको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। So thank you so much for watching my vedio. बने रहिए मेरे साथ। मेरा वीडियो अच्छा लगा लाइक SHARE SUBSCRIBE करना नहीं भूलिएगा। God bless you all, bye.